जिस घड़ी का इंतजार Dipika Kakar And Shoaib Ibrahim को काफी टाइम से था, आखिर वो वक्त आ ही गया। Dipika kakar के परिवार में जश्न का माहौल है। हर कोई नन्हे मेहमान के आने से खुशी से झूम उठा है। मशहूर टीवी एक्ट्रेस Dipika kakar मां बन गई हैं। Dipika kakar और Shoaib Ibrahim ने ऑफिशियल पोस्ट के जरिए अपने फैंस को ये खुशखबरी दी है। फैंस कपल को पेरेंट्स बनने की शुभकामनाएं दे रहे हैं। ससुराल सिमर का फेमस एक्ट्रेस Dipika kakar ने गुड न्यूज के साथ साथ डिलीवरी से जुड़ी अपडेट भी दी है। उन्होंने लिखा है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज 21 जून 2023 की सुबह हमारे घर बेटे का जन्म हुआ है। ये प्री मेच्योर डिलीवरी है, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है, बस दुआओं और आशीर्वाद में याद रखना। शोएब और दीपिका के पेरेंट्स बनने की खबर आग की तरह फैल रही है। लोग कपल को शुभकामनाएं दे रहे हैं। हालांकि एक्ट्रेस Dipika kakar अब तक यूट्यूब ब्लॉग के जरिए अपनी हेल्थ अपडेट देती रही हैं। इस दौरान एक्ट्रेस Dipika kakar ने यह भी बताया था कि डॉक्टर्स ने उन्हें जुलाई के तीसरे या चौथे हफ्ते की डेट दी है। एक्ट्रेस Dipika kakar ने जुलाई 2023 में प्रेगनेंसी का ऐलान किया था। टीवी की मशहूर एक्ट्रेस Dipika kakar ने 2018 में Shoaib Ibrahim से गांव में शादी की थी। इस दौरान टीवी एक्ट्रेस Dipika kakar ससुराल सिमर का सीरियल में काम कर रही थी। फिलहाल इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और ज्यादा अपडेट के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल MCs news official के साथ।